Hello friends, welcome you all on your own YouTube channel Learnup Environment. तो दोस्तों आज हम Meteorological Instruments के बारे में जानेंगे। तो दोस्तों यह वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है Paper 1 और Paper 2 की अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो वीडियो में जाने से पहले मैं आप सबसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, और वीडियो को अंत में लाइक करना ना भूलें। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की ओर। तो दोस्तों जैसे कि आपको पता है मेट्रोलॉजिकल हमारे कुछ पैरामीटर होते हैं जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पैरामीटर होते हैं जिनके हम मेज़र करते हैं रेगुलरली डेली बेसिस में। तो आपको पता होना चाहिए कि उन पैरामीटर को, जैसे कि टेम्परेचर को तो आपको पता होगा थर्मामीटर से मेजर करते हैं, वैसे ही विंड स्पीड, विंड डायरेक्शन किन इंस्ट्रूमेंट से मेजर करते हैं। तो दो-, दोस्तों अगर आपको नहीं पता तो आप इस वीडियो को देखें तो आपको पता चल जाएगा। तो पहला हमारा इंस्ट्रूमेंट जो है वो है एनोमोमीटर। तो जो एनोमोमीटर है हमारा मेजर करता है स्पीड ऑफ विंड। सेकंड है बैरोमीटर जो वो मेजर करता है हमारा एटमॉस्फेरिक प्रेशर। देन है कैम्बेल स्टोक्स रिकॉर्डर, वो मेजर करता है हमारा sunshine, hygrometer, humidity. Then hail pad, ये मेजर करता है हमारा साइज ऑफ हेल। देन हमारा रेन गेज है, रेन गेज के अलग अलग नाम है, प्लूवियोमीटर है, हाइटोमीटर है एंड ओम्ब्रोमीटर है। तो आप सब आपको सारे नाम याद रखने हैं, किसी भी नाम से आपको क्वेश्चन पेपर में पूछ लिया जाएगा। तो ये है बेसिकली हमारा amount of rainfall, basically liquid precipitation भी जिसे बोलते हैं, उसको मेजर करता है। देन हमारा है विंड वेन, विंड वेन हमारा मेजर करता है डायरेक्शन ऑफ विंड। इसके बाद हमारा है सिलियोमीटर, ये हमारा डिटरमाइन करता है height of a cloud base and overall cloud thickness. Cloud thickness क्या है उसको डिटरमाइन करता है। देन हमारा लाइसीमीटर है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है बेसिकली, ये बहुत कम लोगों को पता होता है कि ये इस, इसका फंक्शन क्या है। बेसिकली ये मेजर करता है एक्चुअल इवापोट्रांसपिरेशन, जिसे हम ई टी शॉर्ट में बोलते हैं। देन हमारा है डिस्ड्रोमीटर, ये हमारा मेजर करता है drop size distribution and velocity of falling rain drop. Then हमारा है solarimeter, measures combined direct and diffuse solar radiation. Then हमारा है पायरोमीटर एंड pyranometer, दोनों में सटल डिफरेंस है। जो हमारा पायरोमीटर है मेजर करता है temperature of distance object, basically remote sensing में इसका यूज़ होता है। देन pyranometer जो हमारा होता है ये मेजर करता है total amount of sunlight reaching a horizontal plane on earth surface. Then हमारा है pyraheliometer, ये मेजर करता है हमारा डायरेक्ट बीम और diffuse solar irradiation. And then हमारा है lux meter, ये हमारा मेजर करता है विजिबल लाइट फ्लक्स। जैसे हमारा रेन गेज है वैसे ही हमारा एक स्नो गेज है, वो मेजर करता है हमारा, जैसे हमारा रेन गेज रेनफॉल मेजर करता है वो हमारा है हेल स्टॉर्म, यानी कि बेसिकली सॉलिड प्रेसिपिटेशन को मेजर करता है। तो दोस्तों ये सब थे इंस्ट्रूमेंट जो हमारे जनरली यूज़ होते हैं डे टू डे बेसिस में मेजरमेंट में मेट्रोलॉजिकल पैरामीटर। तो दोस्तों बेस्ड ऑन दिस इंस्ट्रूमेंट एक क्वेश्चन हमारा पूछा गया था रिसेंटली 2020 में, और उस क्वेश्चन में हमें चार इंस्ट्रूमेंट दिए थे और उनके फंक्शन दिए थे, उन्हें मैच करना था। बेसिकली बहुत ही ईजी हो जाएगा अगर आपने ये वीडियो ध्यान से देखा है तो इसका आंसर जो है थ्री है। धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए, और वीडियो को लाइक करना ना भूलें और शेयर अपने दोस्तों के साथ जरूर करें ताकि उनको ऐसे ही मेरे चैनल की इन्फॉर्मेटिव वीडियो मिलती रहे।